अईले राज्य का सम्भाईधानिक अंग हरू बिचल्ली में परेका छन। करीब पाच दर्जन ती सम्भाईधानिक अंग का पदाविकारी हरू अध्यादेश को माध्यमबाडा आका छन। अध्यादेश निरंकुष प्रतिकवन कारी सरकारी समशद लाई मारेर ठीचे रहरा राष्टिया शवाल अंत्य गरेर भारा एक्षे चौदलाई अपव्याक्ष्यार बेहिमानी गरेरा स्चितोरररा कोपरररा अधिवेशन अंत्य गरेरा लियायको त्य। सम्मिदान ले अनिबार्य सुनुआई बने को छ अद्धा चमवदे बिना सुनुआई निउक्ति हो जाई त्या राष्टपति बनी चुक्नुवो अईले यो नियामाबली का अधार मां पैताली दिन आगेको भनेर बनायेको ती निउक्ति हरू दोस्त्रों बिगट्टन गरे फेरी आरको अध्यादेश लियाए राष्ट बैशाक 21 गते अधालत में मुद्धाई परेपति पूष एक गते देखिका मुद्धा अईले सम्म सुनुआई बाचाई न तर दुई जाना कुना अपसरा खासकुष कुरा गरे राष्ट एक जलाला साची राखे राष्ट बध्याजने कुरा घहर काम गरियो प्रदाद यायदिसबाट यो सुनवाई हुन सक्षा की सकता ही ना वहले जसरेवय पनी यो सुनाई गरी बाताबना बनाय और विभिन भीकल्ब गरे र जानू पर्यूं! अद्यच्यषण! राष्टेशावा अद्यच्यवा अद्यच्यषण! सभई काम माद इन्भल्ब रहागी हो नुझा! त्श काहली यो सदर्ले निर्देशन गर्दा बनी अद्येच्य भायक उनी गरिदा! निर्देशन गारन पर्यों, हम्रों सम्मिदान सवा नियाम, हम्रों राष्टे सवा नियाम बलने केई कुला हमेचा, अंतराष्ट्य मन लेता हरू, मा प्रस्न उठो, मनवधिकार आयो, थर, थर काम न पर निभयो, सम्षद को गरिमा पनी घटो, अदालत को आवोचन लाहुन नियपाल विरोदी हरू नास न धाले, यही मौका छोपे रा, धर्मको नावमा मुर्ती सोर हरू, लात तंत्र का खुरा मांगने छाले, पर्तन दी सबा माभा महाव्योक को बाड़ी आउनी वो, सबाई अस्त बेस्त हुनी वो, अध्यादेशको शरकार, उने, इतिहांसको क प्रलंक का भायरा वली सरकार जानी हूँ